हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। और हर बार की तरह आज फिर हम आपके सामने जो है hydraulics मशीनरी या फिर कह सकते हैं fluid mechanics या फिर hydraulics से आप कह सकते हैं, हम आपके सामने आज जो है फिर एक नया टॉपिक लेके आए हैं। और आज की इस क्लास में हम जो है आपका turbine का नया चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं और turbine के चैप्टर को हम डिटेल में पढ़ेंगे, अच्छे से स्टडी करेंगे और हर बार हर एक टॉपिक में फिर उसके एमसीक्यूज क्वेश्चंस को हम देखेंगे। तो चलिए आज से हम नया चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं हाइड्रोलिक मशीनरी में या फिर आपका fluid machinery के अंदर आप कह सकते हैं या fluid mechanics में आप कह सकते हैं। तो आज का जो हमारा टॉपिक है जिसमें हमने नया चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं वो है हमारा आपका टर्बाइंस का। ठीक है, चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो लास्ट चैप्टर हमने स्टडी किया था आपका fluid machinery से या फिर हाइड्रोलिक मशीनरी से, उसमें हमने हाइड्रोलिक डिवाइसेस का जो चैप्टर था उसको कवर किया। उसमें हमने क्या क्या टॉपिक कवर किए थे, introduction on hydraulic devices, hydraulic press, hydraulic jack, hydraulic ram, air lift pump, hydraulic accumulator, hydraulic brake और आपका हाइड्रोलिक इंटेंसीफायर। तो हमने ये सभी टॉपिक जो हैं आपका हाइड्रोलिक डिवाइसेस के चैप्टर से कवर किए हैं और जितने भी आपके टॉपिक्स हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप ASSISTANT MOTOR VEHICLE INSPECTOR के एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपको, आपको एग्ज़ाम में जो है आपको इन टॉपिक्स में से जो है कि आपको एमसीक्यूज क्वेश्चन ज़रूर मिलेंगे। और अगर आप टेक्निकली किसी भी आप एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपको हाइड्रोलिक डिवाइसेस के चैप्टर से इन टॉपिक्स में से एमसीक्यूज क्वेश्चंस आपको जरूर मिलेंगे। तो जो बच्चे डिप्लोमा परसुइंग पास आउट हैं या फिर जो बच्चे बीटेक के परसुइंग पास आउट हैं या फिर एएमआई कॉरेस्पॉन्डेंस पास आउट हैं, तो उन सभी बच्चों के लिए है जो बच्चे आपका मैकेनिकल या उसके अलाइड ब्रांचेस से डिप्लोमा बीटेक एएमआई का, का जो कॉरेस्पॉन्डेंस कोर्स कर चुके हैं और बच्चे जो आपका ऑन कैंपस की, ऑफ कैंपस की या फिर गवर्नमेंट के एग्जाम की, किसी भी आप एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो हाइड्रोलिक डिवाइसेस का जो चैप्टर है ये आपका सभी एग्जाम्स के लिए ये मतलब बहुत इंपॉर्टेंट है। आप कोई भी एग्जाम आप देख लीजिए, on campus, off campus, government exam, आपका हाइड्रोलिक डिवाइसेस के चैप्टर से ये जो टॉपिक्स हैं इनमें से क्वेश्चंस जो हैं एमसीक्यूज में जरूर पूछे जाते हैं। इवन कि अगर किसी बच्चे का fluid mechanics का सब्जेक्ट बहुत अच्छा है और वो इंटरव्यू में बहुत बताता है कि मेरा जो है fluid mechanics या फिर hydraulics का अगर जो सब्जेक्ट है मेरा बहुत अच्छा है, तो उसमें भी इन टॉपिक से जो है क्वेश्चन जो है पूछे जाते हैं। तो आपने अगर अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब किए, वीडियोज़ को लाइक करें, अपने फ्रेंड सर्कल्स में आप ज़रूर शेयर करें। और इन सभी टॉपिक्स के जो लिंक्स हैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। तो अगर आपने हाइड्रोलिक का डिवाइसेस का जो पूरा चैप्टर अगर आप पढ़ देखना चाहते हैं, इसको सारे टॉपिक्स आप पढ़ना चाहते हैं तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सभी के लिंक मिल जाएंगे और हर एक टॉपिक के साथ जो उसके एमसीक्यू क्वेश्चंस भी आपको मिलेंगे, जिससे कि आपकी जो preparation है वो और बेटर और अच्छी हो सके। ओके, तो ये जो आपका चैप्टर है हाइड्रोलिक डिवाइसेस का, ये हमारा कंप्लीट हो गया है और आज हम जो है नया चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं जो कि आपका जो है आपका turbine का। हम turbine का चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं और उसको हम पूरा डिटेल में डिस्कस करेंगे। हर एक क्लास में जो भी टॉपिक होगा हम उसके ब्याह पे उसके एमसीक्यूज क्वेश्चंस को भी अच्छे से प्रिपेयर करेंगे। ठीक है, तो चलिए, तो आपने अगर हाइड्रोलिक डिवाइस का चैप्टर नहीं देखा है तो इस इन सभी टॉपिक्स के लिंक जो है आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, वहाँ से क्या जाके आप जो है सभी लेक्चर्स को अटेंड कर सकते हैं और हाइड्रोलिक डिवाइसेस चैप्टर जो है अच्छे से अपना आप तैयार कर सकते हैं, प्रिपेयर कर सकते हैं। ओके, चलिए अब मैं आपको एक बात इंपॉर्टेंट ये बताना चाहूँगा कि मैं ऑलरेडी जो है आपका जो turbine का चैप्टर उसका INTRODUCTION ON TURBINE का जो चैप्टर है आपका, इस टॉपिक पे मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ पहले अपने यूट्यूब चैनल पे, तो मैं इस दोबारा इस पर वीडियो नहीं बना रहा हूँ। तो मैंने आपको इस सामने यह लिंक दिखाई दे रहा होगा, तो ये पोस्ट आपको दिखाई दे रही है और ये आपको लिंक दिखाई दे रहा होगा वीडियो का, तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो इसका भी आपको लिंक मिल जाएगा। तो आप जो है INTRODUCTION OF TURBINE जो है चैप्टर का जो इंट्रोडक्शन है turbine का, उसको आप पूरा देख सकते हैं। एटलीस्ट सिक्स मिनट के अराउंड ये आपकी वीडियो है, जिसमें कि हमने टॉपिक कवर किए हैं। इसमें what is turbine, what is the difference between आपका turbine and pump, what are the types of turbines, what is the major difference between the types of the turbines. तो ये चार टॉपिक जो है आपका इस वीडियो लेक्चर में मैं ऑलरेडी कवर कर चुका हूँ पहले। तो आप जो है इस वीडियो को आप देख लीजिएगा, ये आपको इसका लिंक दिखाई दे रहा है, तो यही सेम लिंक मैंने आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो वहाँ से जाके आप कंप्लीट इंट्रोडक्शन देख सकते हैं। मैं दोबारा इसलिए वीडियो नहीं बना रहा हूँ कि ऑलरेडी मैं इस पर वीडियो बना चुका हूँ और ये मेरे यूट्यूब चैनल पे अवेलेबल है। इसका जो लिंक है आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। तो ये सभी टॉपिक जो है हमने इस लेक्चर में कवर किए हुए हैं। तो आपको जो इंट्रोडक्शन है turbine का आपको इस वीडियो में मिल जाएगा। सिक्स मिनट के अराउंड ये आपका पूरा लेक्चर है, आप इसको देख लीजिए। तो आपको turbine का ए टू जेड जो है आपको उसका अच्छे से क्लियर हो जाएगा। turbine क्या होता है, turbine pump में क्या डिफरेंस होता है, turbine कितने टाइप्स के होते हैं और आपका जो मेजर डिफरेंस है आपका टर्बाइंस में वो क्या है, तो हमने इस लेक्चर में कवर किया है। ओके, इसके बाद जो आपका आता है ये नेक्स्ट जो लेक्चर है आपका, आपका difference between impulse and reactionturbine. तो आप जो है इस वीडियो को आप देख सकते हैं, ऑलरेडी ये लेक्चर जो मेरे यूट्यूब चैनल पे अवेलेबल है, क्योंकि अगर आप ये turbine का चैप्टर उठाएंगे तो सबसे पहले INTRODUCTION ON TURBINE आपको मिलेगा, उसके बाद जो impulseturbine reactionturbine जो होते हैं वो क्या होते हैं, उनमें क्या डिफरेंस होते हैं, तो वो सब आपको स्टार्टिंग मिलेगा। तो वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक कि जो इम्पल्स और reactionturbine में क्या डिफरेंस है, बहुत डिटेल में अच्छे से मैंने समझाया है इस वीडियो में। ये आपका फाइव, फाइव मिनट थर्टी सेकेंड के अराउंड ये वीडियो है, और आपको ये जो लिंक दिखाई दे रहा है ये आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो अगर आप ये दोनों लेक्चर अटेंड कर लेते हो तो आपको जो है turbine क्या होता है, turbine कितने टाइप के होते हैं, turbine pump में क्या डिफरेंस होता है, turbine की कितनी टाइप्स होती हैं और उनकी टाइप्स जो हैं उनका आपस में क्या डिफरेंस है, तो आपको जो है फर्स्ट वीडियो से ये एक क्लियर हो जाएगा। और सेकंड जो वीडियो है आपको मैं दिखा रहा हूँ अपनी स्क्रीन पर, इम्पल्स और reactionturbine में क्या डिफरेंस होता है, ये आपका इंटरव्यू में क्वेश्चन पूछा जा चुका है कई बार और आपका जो है कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में भी क्वेश्चन आता है। तो आप जो है इस लिंक पे जाकर के जो है आप दोनों के बीच के डिफरेंस को आप देख सकते हैं। तो इस वीडियो का जो, इस लेक्चर का जो लिंक है आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो दोनों जो लेक्चर हैं आपके introduction के, ये आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। आप वहां से जाके उनको अच्छे से देख लें और फिर उसके साथ साथ अब जो है ये MCQ क्वेश्चंस भी आप कर सकते हैं। चलिए अब मैं जो है आपको, क्योंकि मैं अगर थ्योरी लेक्चर पहले ही बना चुका हूँ, दोबारा उसको फिर डालूंगा तो बार बार रिपीट करने का फ़ायदा नहीं है। तो आप उस दोनों वीडियोस को देख लीजिए, जो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो उनके लिंक मिल जाएंगे डिस्क्रिप्शन में, तो आप उनको अच्छे से देख लीजिए। और ये जो MCQ क्वेश्चन है ये मैं आपके सामने रख रहा हूँ introduction वाले पार्ट का, जो आपका turbine का जो introduction वाला जो पार्ट है, आप जब उन लेक्चर्स को अटेंड कर लेंगे तो आप ये MCQ क्वेश्चन भी आप अच्छे से देख लीजिए, तो आपको थ्योरेटिकल पार्ट भी अच्छे से समझ में आ जाएगा और जो उसके ब्याह पे MCQ क्वेश्चन हैं वो भी आपके अच्छे से याद रहेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला जो question, which of the following are the hydraulic machine, इनमें से कौन सी जो आपका हाइड्रोलिक मशीन है? Pelton turbine, gear pump, centrifugal pump, all of these. तो यहाँ पर बात है आपका हाइड्रोलिक मशीन जो है इनमें से कौन सी है, ठीक है ना। तो ये आपका अगर हम देखें आपका Pelton wheel turbine, gear pump, ठीक है ना, centrifugal pump, all of these, तो ये सभी जो है कि आपका, ये सभी आपका हाइड्रोलिक मशीन है। तो इसका राइट आंसर जो है वो आपका डी है, ठीक है। Next question, a prime mover in which gradual change in the momentum of fluid is utilized to produce rotation of member is known as. तो इसमें क्या है कि एक प्राइम मूवर है जो कि ग्रेजुअली जो है आपका जो फ्लूइड का जो मोमेंटम है उसको चेंज करता है, और जब फ्लूइड का मोमेंटम चेंज होता है तो उसके कारण जो है वो क्या करता है, वो कि एक मेंबर को जो है रोटेशन प्रोड्यूस करता है, रोटेशन ट्रांसफ़र करता है। जब फ्लूइड का जो है मोमेंटम चेंज हो रहा है तो उससे क्या हो रहा है, एक मेंबर को रोटेशन जो है वो मिल रही है, तो उसे हम क्या कहते हैं, turbine कहते हैं, pump कहते हैं, ऑरिफिस कहते हैं, या इनमें से कोई नहीं, उसे हम कहते हैं आपका turbine. Right answer is A. Question number third, which of the following are the component of turbine. इनमें से जो है कौन सा जो है turbine का जो है कंपोनेंट है, तो रनर कंपोनेंट है, बकेट ये भी कंपोनेंट है, गाइड एपरेटस ये भी आपका कंपोनेंट है turbine का, और last answer all of these. तो राइट आंसर इज डी। ये सभी जो है आपका turbine के कंपोनेंट हैं, मेन पार्ट हैं।
इसके बाद आपका next question, question number 4, a turbine in which available head is converted into velocity head by using nozzle is known as. तो कह रहा है वो turbine जिसमें कि आपका जो अवेलेबल हेड है वाटर का उसको कन्वर्ट किया जाता है वेलोसिटी हेड में with the help of the nozzle कह लीजिए या फिर बाय यूजिंग आप नोजल कह लीजिए, तो उसे हम क्या कहते हैं? Impulse turbine, reaction turbine, pump, all of this. उसे हम कहते हैं आपका impulse turbine. Right answer is A. Next question, question number 5, those turbine in which the water entering the runner possesses pressure as well as kinetic energy is known as. तो वो turbine जिसमें कि जब वाटर एंटर करता है तो वो उसको प्रेशर से जो काइनेटिक एनर्जी में चेंज हो जाता है, तो इस turbine, इस टाइप के turbine को क्या कहते हैं जिसमें कि प्रेशर एनर्जी और काइनेटिक एनर्जी दोनों का यूज़ होता है turbine को रन करने में, तो इस टाइप के turbine को हमको इम्पल्स turbine कहते हैं, reactionturbine कहते हैं, pump कहते हैं, या और इनमें से कोई नहीं। तो वो turbine जिसमें कि pressure as well as kinetic energy का यूज़ होता है आपका रनर को चलाने के लिए, turbine को चलाने के लिए, उन turbine को हम कहते हैं reactionturbine. Right answer is B. इसका question number 6, which of the following are the types of impulse turbine. इनमें से जो आपका कौन सी जो इम्पल्स turbine की जो टाइप्स है, क्लासिफिकेशन है इम्पल्स turbine की, तो Pelton wheel turbine, Girard turbine, both A and B, इनमें से कोई नहीं। तो जो इम्पल्स turbine जो उसकी जो टाइप्स हैं आपका पेल्टन व्हील turbine और गिरार्ड turbine दोनों जो आपका इम्पल्स turbine की ही टाइप्स हैं, तो इसका जो राइट आंसर है वो होगा आपका सी। इसके बाद next question, question number 7, which of the following are the types of reactionturbine. इनमें से जो है कौन सी जो है reactionturbine की टाइप्स है? Francis turbine, Kaplan turbine, both A and B, इनमें से कोई नहीं। तो फ्रांसिस turbine और कैप्लन turbine दोनों ही जो है आपका reactionturbine की जो है आपका टाइप्स हैं, तो इसका जो राइट आंसर है वो होगा आपका C. Next question, question number 8, on which of the principle turbine does work. तो प्रिंसिपल जो आप, जो आप turbine है वो किस प्रिंसिपल पर काम करता है? Moment of momentum, moment of inertia, momentum या फिर टॉर्क। तो जो हमारा जो turbine है वो मोमेंट ऑफ मोमेंटम के प्रिंसिपल पे काम करता है, तो इसका जो राइट आंसर है वो आपका ये है। याद रखना turbine का जो वर्किंग प्रिंसिपल है वो मोमेंट ऑफ मोमेंटम है, turbine इसी प्रिंसिपल पे वर्क करते हैं। Next question, question number 9, in a turbine dash energy convert into dash energy. तो turbine में कौन सी एनर्जी जो है किस एनर्जी में कन्वर्ट होती है? हाइड्रोलिक एनर्जी इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट होती है, हाइड्रोलिक एनर्जी मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट होती है, मैकेनिकल एनर्जी इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट होती है, ऑल ऑफ दी, या फिर ये सभी ठीक हैं। तो इन्हें turbine हाइड्रोलिक एनर्जी जो आपका मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट होती है, तो राइट आंसर इज बी।
इसके बाद आपका नेक्स्ट क्वेश्चन आता है question number ten, a device which is use to increase the pressure energy of fluid is known as. वो डिवाइस जो कि प्रेशर एनर्जी को इंक्रीज करने में हेल्प करती है, फ्लूइड के प्रेशर एनर्जी को इंक्रीज करने में हेल्प करती है, उस डिवाइस को हम क्या कहते हैं? Turbine, pump, both A and B या फिर इनमें से कोई नहीं। तो वो डिवाइस जो कि फ्लूइड की प्रेशर एनर्जी को इंक्रीज करने का हेल्प करती है, वो इंक्रीज करने में हेल्प करती है या इसकी फ्लूइड की प्रेशर एनर्जी को बढ़ाने में मदद करती है, उसको हम कहते हैं आपका pump. तो राइट आंसर इज बी। तो अगर आप ऐसे आगे और भी टॉपिक्स को पढ़ना चाहते हैं या प्रीवियस टॉपिक्स को आप एज ई बुक की फॉर्म में आप पढ़ना चाहते हैं तो आप हमारी इस ई बुक को ले सकते हैं। तो ये हमारा वॉल्यूम वन है जो कि आपको अमेज़ॉन पे मिल जाएगा। इसमें आपका hydraulic machines का पार्ट नहीं है, उससे पहले के जो आपके चैप्टर है, जैसे आपका INTRODUCTION हो गया, आपका fluid mechanics है, hydraulics के साथ में जो आपका प्रॉपर्टीज ऑफ फ्लूइड हो गया, आपका प्रेशर एंड इट्स मेजरमेंट आ गया, फ्लूइड फ्लो हो गया आपका, तो वो उसमें जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं वो सारे आपको इसमें मिल जाएंगे। हाइड्रोलिक मशीन में आपका जो है जैसे आपका turbine हो गया, pump हो गया, हाइड्रोलिक मशीनरीज हो गई, तो उनका जो वॉल्यूम टू जब आएगा तो आपको उसकी इन्फॉर्मेशन दे दी जाएगी। तो अगर आप इन सभी टॉपिक को जो अच्छे से पढ़ना चाहते हैं तो आप इस ई बुक को ले सकते हैं और अपनी preparation को बेटर कर सकते हैं। ये बुक आपको अमेज़न पर मिल जाएगी और इस ई बुक का लिंक जो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से इस ई बुक को ले सकते हैं। इसके साथ साथ हम बताना चाहेंगे हमारी जो और भी ई बुक्स हैं जो कि आप जो है अमेज़ॉन से ले सकते हैं अपनी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी के लिए, कैंपस प्लेसमेंट के लिए, ऑफ कैंपस प्लेसमेंट के लिए और आपका इंटरव्यू की preparation के लिए। तो सबसे पहले हम आपको बताना चाहेंगे कि हमारी जो ई बुक है आपका mechanical companies technical interview question explanation, इस ई बुक में जो है मैकेनिकल की का जो कंपनीज हैं उनके प्रीवियस टाइम में जो ऑन कैंपस ऑफ कैंपस जो इंटरव्यूज़ हुए हैं उनकी क्वेश्चन साथ में उनके आंसर्स आपको मिल जाएंगे। तो आप इस ई बुक को ले सकते हैं और अपना ऑन कैंपस ऑफ कैंपस की preparation को आप बेटर कर सकते हैं। इसके साथ साथ अगर आप एच पी सी एल के एग्जाम की preparation कर रहे हैं, बॉयलर टेक्नीशियन के एग्जाम के लिए, तो आप इस ई बुक को ले सकते हैं। इसमें प्रीवियस ईयर्स के जो है जो एग्जाम में जो क्वेश्चन आए हैं वो इस ई बुक में दिए हुए हैं। इसके साथ साथ अगर आप जो है कोलकाता म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन का सब असिस्टेंट इंजीनियर मैकेनिकल के लिए अगर आप preparation कर रहे हैं तो आप इस ई बुक को ले सकते हैं, क्योंकि इस ई बुक में जो हमने प्रीवियस टाइम में जो एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछे गए हैं वो इस ई बुक में दिए गए हैं, तो आप उन क्वेश्चंस को प्रिपेयर करके अपनी अपनी preparation को बेटर कर सकते हैं। इसके साथ साथ जो है ASSISTANT MOTOR VEHICLE INSPECTOR की जो है ये ई बुक भी आपको अमेज़न पे मिल जाएगी। इस ई बुक में जो कम्प्लीटली ऑल इंडिया लेवल पे जो ASSISTANT MOTOR VEHICLE INSPECTOR EXAM का सिलेबस है वो आपको मिल जाएगा। साथ में जो है आपको प्रीवियस ईयर्स में जो क्वेश्चंस आए हैं ASSISTANT MOTOR VEHICLE INSPECTOR EXAM के पेपर में, तो वो आपको इसमें मिल जाएंगे।
Hydraulic hydraulic machine volume one के बारे में आपको बता चुका हूँ, तो इस ई बुक को भी आप ले सकते हैं। इसके साथ साथ जो है थ्योरी ऑफ मशीन का जो सब्जेक्ट है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आप चाहे ऑन कैंपस में आप बैठें या ऑफ कैंपस में आप इंटरव्यू दें या फिर किसी गवर्नमेंट एग्जाम को आप दें, तो थ्योरी ऑफ मशीन का सब्जेक्ट जिससे जो है क्वेश्चन उसमें ज़रूर आते हैं। तो हमने इसी बुक को लिखा है और इसी बुक में जो टोटल 500 एम सी क्वेश्चन हैं जिनको आप कर सकते हैं और preparation को आप बेटर कर सकते हैं। इसके साथ साथ जो है आपको हमारी जो नेक्स्ट ई बुक है आपका मशीन डिज़ाइन की ई बुक मिल जाएगी, जो कि हर एक एग्ज़ाम में मशीन डिज़ाइन से जो है क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं, चाहे वो आपका इंटरव्यू हो या फिर आपका डिज़ाइन फील्ड में हो या फिर आपका जो है गवर्नमेंट एग्ज़ाम का कोई एग्ज़ाम हो, तो आपका जो है उसमें ज़रूर मशीन डिज़ाइन सब्जेक्ट से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इसी बुक में टोटल 600 एम सी क्वेश्चन जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, चैप्टर वाइज दिए गए हैं, तो आप उन क्वेश्चन को करके अपनी preparation को बेटर कर सकते हैं। इसके साथ साथ जो आपको डी आर डी ओ की जो है ये टेक्निकल इंटरव्यू preparation के लिए आपको ये बुक मिल जाएगी। तो जो बच्चे बीटेक के बाद जो है डी आर डी ओ का साइंटिस्ट बी का एग्ज़ाम देते हैं, तो जो बच्चे रिटर्न क्वालिफाई करते हैं तो उनका उसमें इंटरव्यू होता है। तो प्रीवियस टाइम में जिसमें इंटरव्यू में क्वेश्चंस पूछे गए हैं वो हमने इसी बुक में दिए हुए हैं। तो जो बच्चे ऑन कैंपस ऑफ कैंपस या फिर बीटेक के बाद साइंटिस्ट बी का जिन्होंने डी आर डी ओ में दिया है उनको इंटरव्यू की preparation करनी है, तो कोई भी जो इसी बुक को ले सकता है और अपने इंटरव्यू की preparation बेटर कर सकता है, क्योंकि इंटरव्यू में कहीं से कोई भी टेक्निकल क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो जितना मटेरियल मिल जाए वो कम है। ओके, इसके साथ साथ हम बताना चाहेंगे अगर आप जो है मेंटेनेंस टेक्नीशियन के एग्ज़ाम के लिए preparation कर रहे हैं एच पी सी एल कंपनी के लिए, तो आप इसी बुक को ले सकते हैं और अपनी preparation को आप बेटर कर सकते हैं। इसके साथ साथ अगर आपने ऑटोकैड किया है, अगर उसमें आप एज ए बिगिनर हैं या फिर एज ए इंटरमीडिएट या फिर आपको लगता है कि आप काफ़ी एक्सपर्ट हैं, आपको अच्छी तैयारी हो गई है, लेकिन आप मैकेनिकल के कंपोनेंट्स के मशीन के पार्ट्स के और अच्छे से ड्राइंग आप बनाना चाहते हैं, प्रैक्टिस करना चाहते हैं, तो हमारी AutoCAD two D three D practice e book को आप ले सकते हैं, क्योंकि इस ई बुक में जो है आपको मैकेनिकल की जो मशीनरी है उनके कंपोनेंट, साथ में जो है आपको जो है ऑटोमोबाइल मशीन ऑटोमोबाइल के जो पार्ट्स हैं वो आपको मिल जाएंगे, जिनके आप टू डी थ्री डी ड्राइंग बना के और अच्छे से अपनी प्रैक्टिस को आप कर सकते हैं। इसके साथ साथ हम आपको बताना चाहेंगे कि हमारी जो अगली बुक है how to prepare for getting your dream job, तो जो बच्चे डिप्लोमा बीटेक के हमारे फर्स्ट ईयर में, सेकंड ईयर में, थर्ड ईयर में, किसी भी स्ट्रीम से आप मैकेनिकल लेवल के हों या किसी भी अदर स्ट्रीम से हो, तो आप इस ई बुक को ले सकते हैं और अपनी preparation को आप बेटर कर सकते हैं। आप कैंपस प्लेसमेंट को कैसे पा सकते हैं, ऑफ कैंपस प्लेसमेंट में अगर आप तो वहाँ कैसे preparation कर सकते हैं, अगर गवर्नमेंट जॉब की आपको तैयारी करनी है तो उसके लिए आप कैसे कर सकते हैं, तो इस ई बुक में अच्छे से दिया हुआ है। तो ये बुक जो हमारी इंग्लिश एडिशन में भी अवेलेबल है और ये बुक हमारी हिंदी एडिशन में भी अवेलेबल है। आप दोनों में से हिंदी इंग्लिश में आप लेना चाहें तो आप अपनी इच्छा अनुसार ले सकते हैं, अपनी preparation को आप बेटर कर सकते हैं।
और आपको एक बात बताना चाहें कि एवरी संडे को जो है हम मैकेनिकल कोर, मैकेनिकल कोर कंपनी का जो है इंटरव्यू जो है आपके सामने लाएंगे, जिसमें कि हम जो है आपके सामने जो मैकेनिकल की जो कोर कंपनीज है उनके जो है इंटरव्यू चार राउंड में, टेक्निकल राउंड में या फिर उनका सिलेक्शन क्राइटेरिया क्या है तो हम आपको बताएंगे। तो हमारे यूट्यूब चैनल पे मोर देन 40 प्लस कंपनीज़ के जो हैं आपको टेक्निकल इंटरव्यू, एचआर इंटरव्यू और उनका सिलेक्शन प्रोसीजर आपको मिल जाएगा। तो आप हमारे यूट्यूब चैनल पे देख सकते हैं, काफ़ी सारी कंपनीज़ का हमने दिया हुआ है। और अभी लास्ट संडे जो गया उसमें हमने जो है आपका किर्लोस्कर ब्रदर्स लिमिटेड कंपनी का जो मैकेनिकल का जो आपका टेक्निकल इंटरव्यू है उसी क्वेश्चन आपके सामने रखे। कमिंग संडे फिर हम किसी न किसी कंपनी का जो है आपके सामने जो है उसका इंटरव्यू, उसका एचआर इंटरव्यू, उसका सिलेक्शन प्रोसीजर हम आपको डिटेल में बताएंगे। तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें और अपने फ्रेंड सर्कल्स में जो है हमारी वीडियोस को शेयर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में आपका नेक्स्ट टॉपिक के साथ में। Okay, thank you.